Om Namah Shivaya and welcome to this BNN session. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है धन योग इन BHRIGU NANDI NADI। आप लोगों सबको पता है कि बीएनएन में ये जो पद्धति है कारक बेस्ड है और धन का कारक शुक्रदेव होते हैं। अगर आपकी कुंडली में शुक्रदेव की प्लेसमेंट अच्छी है, यानी कि उन पे कोई मैलेफिक इफेक्ट नहीं है, अच्छे प्लैनेट्स के ट्राइन में बैठे हैं, अच्छी युति में बैठे हैं, तो उस व्यक्ति के पास धन होगा। जुपिटर जीवा है, शनि आपका कर्म कारक है। जब भी आपको शुक्र और बृहस्पति की ट्राइन में युति मिलेगी या वन सेवन के एक्सेस में बैठे होंगे आमने सामने, तो ऐसे व्यक्ति को भाग्य से धन मिलेगा। जुपिटर और वीनस अगर जैसे ट्राइन या युति में होते हैं वन सेवन नाइन में, या फिर आपकी कुंडली में टू सिक्स टेन में हो या थ्री सेवन इलेवन में हो या फोर एट ट्वेल्व में हो, हम बोलते हैं ये पैसा ना फ्री विल का है, ये भाग्य से कमाएगा, लक से कमाएगा ये पैसा, इसको पैसे के लिए इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। अगर आपका शुक्रदेव और शनिदेव की युति हो, ट्राइन में हो या वन सेवन के एक्सेस में हो, तो हम ये बोलेंगे कि ये व्यक्ति पैसा जो कमाएगा अपने कर्मों द्वारा कमाएगा, कोई भी कर्म करेगा उसके द्वारा ये पैसा कमाएगा। अगर आपके शुक्र की युति मंगल से हो तो ये व्यक्ति को पैसा कमाने के लिए संघर्ष करना पड़ेगा, क्योंकि मंगल के पास क्या है, लड़ाई झगड़ा देने के लिए, इसको पैसा कमाने के लिए लड़ाई झगड़ा करना पड़ेगा। हाँ, अगर ये मंगल के कार्य तत्वों को कर रहा है, कोई आर्मी में है, कोई पुलिसमैन है, या कोई इंजीनियर है, कोई डॉक्टर है, या मंगल रिलेटेड कोई भी कार्य कर रहा है, तो ये व्यक्ति पैसा कमा लेगा।
ऐसे ही अगर शुक्र और चंद्रमा की युति होगी, या ट्राइन में होंगे, या टू ट्वेल्व में होंगे, या वन सेवन में होंगे, ऐसे व्यक्ति को भी धन कमाने में परेशानी होगी, क्योंकि चंद्रमा चेंज का कारक है और बीएनएन में कैश लिक्विडिटी को भी दर्शाता है और एक्सपेंसेस को भी दर्शाता है, खर्चों को भी दर्शाता है। तो ऐसा व्यक्ति अगर चंद्रमा से रिलेटेड कोई कार्य करेगा तो तो धन कमाएगा, या ट्रैवल बिजनेस में हो, कोई फूड बिजनेस में हो, तो धन कमा लेगा, वरना इसके धन की हानि हो जाएगी, क्योंकि चंद्रमा पानी भी है और शुक्र धन है, वेल्थ है। ये पानी की तरह आपके पैसे को बहा देगा। ऐसी अगर आपके चार्ट में शुक्र केतु की युति होगी, ट्राइन में हो या टू ट्वेल्व में हो, शुक्र केतु को अप्रोच कर रहा हो, शुक्र बारहवें में हो और केतु उसके आगे वाले घर में हो, जिसे हम टू ट्वेल्व बोलते हैं, तो ऐसे व्यक्ति को भी धन कमाने में परेशानी है, परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। ऐसे व्यक्ति को तो धन के बारे में विचार भी नहीं करना चाहिए। जितना वो विचार करेगा उतना ज्यादा धन दूर जाएगा उससे, क्योंकि केतु के पास क्या है, मोक्ष ही तो है देने को। ऐसे व्यक्ति को अपने अंतर मन में एक फीलिंग लानी पड़ेगी let go की। जब जब ये पैसे के बारे में सोचेगा इसको धन नहीं मिलेगा, जब ये पैसे के बारे में सोचना छोड़ देगा इसको धन मिल जाएगा। या फिर ऐसे व्यक्ति को कोई केतु रिलेटेड कार्य करना पड़ेगा, एस्ट्रोलॉजी में आ जाए, स्पिरिचुअल गुरु बन जाए, केबल इंडस्ट्री में आ जाए, टेलरिंग का काम कर ले, कोई ब्रिक इंडस्ट्री, ब्रिक मैन्युफैक्चरिंग में आ जाए, कोई सर्जन हो जाए, कोई डॉक्टर हो जाए, या फिर कोई हकीम हो जाए या लॉयर हो जाए, तो ये धन अर्जित कर लेगा। ऐसे ही अगर आपकी कुंडली में शुक्र और राहु की युति है, ट्राइन में है या टू ट्वेल्व में या वन सेवन में है, ऐसे व्यक्ति को भी धन कमाने में प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ेगी। अगर वो, क्योंकि राहु के पास क्या है, छल कपट है देने को, एक्सपेंशन है, शुक्र पैसा है, राहु इनॉर्मस एक्सपेंशन है, तो पैसे को भी एक्सपेंड कर सकती है युति, बट तभी करेगी जब आप राहु को इस्तेमाल करोगे, वरना यही युति आपको धोखा दे देगी, छल फरेब करा देगी पैसे से। आप राहु के कार्य तत्वों को अगर इस्तेमाल कर रहे हो, फॉरेन लैंड में हो, आपने स्वैग एटीट्यूड अपनाया हुआ है, आप शो ऑफ एटीट्यूड में चलते हैं, जेब में एक रुपया दिखा रहे हो एक करोड़ रुपया, वो एटीट्यूड राहु का है। चमक धमक, स्वैग एटीट्यूड, भूकंप इज राहु। तो वो एटीट्यूड आपको अपनाना पड़ेगा तो ही पैसा आएगा। तो अब हम अपने पीपीटी पे चलते हैं। उस पीपीटी के माध्यम से और कुछ प्रैक्टिकल एग्जांपल्स के माध्यम से मैं आपको आपकी वेल्थ डिकोड करनी आज सिखाता हूँ कि आप बीएनएन में कैसे जान पाएँगे कि आपकी वेल्थ किस किस फॉर्म से आएगी और कौन कौन सी युतियों से आएगी। आप लोग अपना कैमरा ऑन कर लो अगर नहीं करा तो, क्योंकि ये ब्लैक ब्लैक स्क्रीन है, किसी ने डीपी भी नहीं लगा रखी, तो अब डीपी लगा लीजिए प्लीज। क्योंकि क्या है कि जिन लोगों ने भी अपना अभी कैमरा बंद कर रखा है वो ये डिनोट करता है कि शुक्रदेव की कमी है, उनके जीवन में वेल्थ की कमी होगी। इसीलिए अगर आप चाहते हैं तो आप अपना चेहरा दिखाइए, क्योंकि शुक्र आपके जीवन का स्पार्क है। और ये ये जो काला स्क्रीन है ये राहु है, तो आप इस युति को राहु शुक्र की युति मत बनाइए। आप इस युति को शुक्र सूर्य के साथ बनाइए, शुक्र बुध के साथ बनाइए, शुक्र बृहस्पति के साथ बनाइए, वो आपके ऊपर है। तो जैसे हमने बीएनएन में बोला कि ये पद्धति कारक बेस्ड है, ट्राइन बेस्ड है, युति बेस्ड है। युति का मतलब इकट्ठे ही एक भाव में कंजंक्ट है या वन फाइव नाइन में है।
या फिर टू ट्वेल्व में जिसे हम पास्ट हिस्ट्री कहते हैं, या वन सेवन में जिसे हम सपोर्ट कहते हैं, या थ्री इलेवन में भी सपोर्ट कहते हैं, और सेकंड को अगले भाव को हम मूवमेंट कहते हैं। तो जैसे मैंने बताया कि अगर किसी व्यक्ति की शुक्र जुपिटर एक ट्राइन में या टू ट्वेल्व में या वन सेवन में या थ्री सेवन इलेवन के एक्सेस में भी है, तो इस व्यक्ति के पास फ्री विल है। इस व्यक्ति को किस्मत से, इसके भाग्य से, इसके लक से इसको पैसे की प्राप्ति होगी। ये अपनी कुंडली में ये प्रॉमिस लेके आया है। ऐसे ही अगर शुक्र और शनि की युति होगी तो ये व्यक्ति युति यानी कि वन फाइव नाइन में हो, टू ट्वेल्व में हो, वन सेवन में हो, थ्री सेवन इलेवन में हो, वो किसी भी प्रकार का बीएनएन का संबंध बनना चाहिए। तो ये व्यक्ति अपने कर्मों द्वारा, अपने प्रोफेशन द्वारा ये धन अर्जित करेगा। He will get wealth through his karmas and through his profession, whatever profession he is doing. जैसे मैंने कहा, अगर कभी भी अगर आपके शुक्र के साथ राहु होगा, मंगल होगा, चंद्रमा होगा या केतु होगा, क्योंकि नाड़ी में ये बीएनएन में स्पीड ब्रेकर्स हैं। मंगल और चंद्रमा डेस्टिनी मॉडिफायर्स भी कहते हैं। राहु और केतु को हम स्पीड ब्रेकर्स या डेस्टिनी डिस्ट्रॉयर्स बोलते हैं। जुपिटर को, शनि को, सूर्य को, बुध को और वीनस को भी हम डेस्टिनी मेकर्स बोलते हैं, जो हमने पिछली क्लास में पढ़ा था। तो जब भी अगर आपके ऐसी युति होगी शुक्र राहु की, शुक्र मंगल की, शुक्र चंद्रमा की, शुक्र केतु की, या शुक्र गोचर में भी इनके ऊपर से जाएगा, तो भी आप लोगों को धन की उस टाइम कमी होगी या धन रिलेटेड समस्याएँ होंगी या प्रॉब्लम्स होंगी। बट अगर उस टाइम उसी ट्राइन में अगर बृहस्पति भी होगा आपके, तो आपको धन कमाने में तब प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि बृहस्पति आपकी डिवाइन ब्लेसिंग है, ईश्वरीय कृपा है आप पे, तो फिर आपको वो प्रॉब्लम नहीं होगी।
अगर आप इन चार स्पीड ब्रेकर को यूज कर रहे हैं, राहु, मंगल, चंद्रमा और केतु को, तो भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी धन कमाने में। भले ही आपकी कुंडली में योग बन रहा हो, प्रॉमिस बन रहा हो, उस टाइम पे जुपिटर और शनि भी दोनों शुक्र से गोचर कर रहे हो और उस टाइम में राहु हो, चंद्रमा हो, मंगल हो या केतु हो, तो भी आपको समस्याएँ आएँगी धन अर्जित करने में। अगर बृहस्पति और शनि, बृहस्पति आपकी फ्री विल है, आपकी डिवाइन ब्लेसिंग्स है, शनि आपका कर्म है, अगर ये दोनों ही एक ट्राइन में गोचर में वीनस के ऊपर से जा रहे हो, आपके नेटल वीनस के ऊपर से, तो उस टाइम आपको इनॉर्मस वेल्थ आएगी, ह्यूज वेल्थ आएगी, कर्मों द्वारा भी आएगी और किस्मत द्वारा भी आएगी। सिमिलरली अगर वीनस भी गोचर में आपके नेटल जुपिटर और शनि दोनों मान लीजिए एक ही ट्राइन में, वन फाइव नाइन में, टू सिक्स टेन में, थ्री सेवन इलेवन में, या फिर वन सेवन में भी बैठे हैं, तो भी उस व्यक्ति के पास इनॉर्मस वेल्थ आएगी। अगर आपकी कुंडली में शुक्र, शनि, सूर्य और राहु का योग बन रहा है ट्राइन में, युति में, इसको हम वैभव राजयोग बोलते हैं बीएनएन की पद्धति में। अगर आपका एक्सचेंज हो रहा हो किसी भी प्लैनेट्स के द्वारा, तो वो भी एक प्रकार से योग बनता है। अगर शुक्र का एक्सचेंज बृहस्पति, जो कि जीव कारक है, जो कि डिवाइन ब्लेसिंग्स है, जो कि आपकी फ्री विल है, अगर उन दोनों में राशि परिवर्तन है तो भी इस व्यक्ति को भाग्य से, किस्मत से पैसा आएगा। उदाहरण के तौर पे अगर बृहस्पति शुक्र की राशि में बैठा है आपके नेटल चार्ट में, डी वन चार्ट की बात कर रहा हूं, दूसरी राशि में या सातवीं राशि में टॉरस में बैठा है या फिर लिब्रा में बैठा है, और वीनस शुक्र आपका बृहस्पति की राशि में यानी कि धनु या पाइसेस में बैठा है, तो भी इस व्यक्ति को जो धन अर्जित होगा अपने भाग्य से, अपनी किस्मत से, अपने लक से। ऐसे ही अगर शुक्र और शनि जो कि कर्म कारक है, उनकी राशियों का परिवर्तन होता है, शनि शुक्र की राशि में बैठ जाता है दो नंबर राशि या सत्तर सात नंबर राशि में, और शुक्र शनि की राशि में बैठ जाता है दस नंबर कैप्रिकॉन में या फिर ग्यारह नंबर एक्वेरियस में, तो भी ये व्यक्ति की कुंडली में योग है कि ये धन अर्जित करेगा अपने कर्मों द्वारा। जब भी आपका शुक्र गोचर का, शुक्र एक राशि में कितने दिन रहता है लगभग? लगभग शुक्र एक राशि में चालीस दिन के करीब। तो जब भी शुक्र आपके नव तारा सीरीज में, जो नक्षत्रों की सीरीज होती है, अगर वो विपत में, जिसे हम तीसरा आपका नव तारा बोलते हैं, या फिर पत्यारी में, जिसे हम आपका पांचवा नव तारा बोलते हैं, या फिर नायधाना में, जिसे हम आपका सातवां नव तारा बोलते हैं, अगर उसमें गोचर कर रहा होगा, भले ही उस ट्राइन में बृहस्पति और शनि क्यों ना हो शुक्र के, अगर ये उन प्लैनेट्स की राशि में गोचर कर रहा होगा, उस टाइम आपको प्रॉब्लम आ जाएगी वेल्थ में। नव तारा सीरीज में मैं आपको बता देता हूँ, जब भी आपका जन्म होता है, आपका चंद्रमा जो कि आपका जन्मकालीन चंद्रमा होता है, वो किसी ना किसी नक्षत्र में होता है जब आप जन्म लेते हैं। तो जिस भी नक्षत्र में उस टाइम चंद्रमा होता है, जिस भी प्लेनेट के नक्षत्र में, उसको हम जन्मा बोलते हैं और वहाँ से आपकी नव तारा की सीरीज चालू होती है। उदाहरण के तौर पे अगर किसी व्यक्ति का चंद्रमा मंगल के नक्षत्र में है at the time of his birth, so his अखंड काल और इस दशा will start from मंगल, जो विंशोत्तरी दशा होती है उसकी मंगल से चालू होगी। ऐसे ही अगर चंद्रमा उस टाइम आपके जन्म के समय में या आपका चंद्रमा का नक्षत्र मंगल है तो आपका जन्मा तारा, जन्म तारा जिसे हम बर्थ तारा बोलते हैं, वो मंगल हो जाएगा। मंगल के बाद क्या आता है? राहु। वो आपका संपत तारा हो जाएगा, जिसे हम वेल्थ तारा बोलते हैं, पैसे का तारा, wealth for money, for your wealth. Rahu के बाद क्या आता है उस हिराकी में? बृहस्पति। बृहस्पति आपका तीसरा तारा हो जाएगा, जिसे हम विपरीत विपत तारा बोलते हैं। ये डेंजर तारा होता है, यानी कि प्रॉब्लम्स देता है। बृहस्पति के बाद कौन सा आता है? शनि। उस हिराकी में शनि आपका शेमा हो जाएगा, ये आपकी वेलबींग को दर्शाता है। शनि के बाद क्या आएगा उस हिराकी में? मरकरी। मरकरी आपका पत्यारी हो जाएगा, पाँच नंबर का तारा, जो कि आपके जीवन में ऑब्स्टिकल्स को दर्शाता है। फिर मरकरी के बाद उस हिराकी में क्या आएगा? केतु। केतु आपका साधना हो जाएगा, यह आपकी अचीवमेंट्स, आपकी अकम्प्लिशमेंट्स को दर्शाता है। केतु के बाद आएगा शुक्र। इस व्यक्ति की नवतारा सीरीज में वो सात नंबर का तारा होगा, वो नायधाना होगा। नायधाना is a death Tara, problems, major problems. ये नहीं है कि मौत हो जाएगी, मृत्यु तुल्य कष्ट, आप ऐसा समझिएगा। फिर नयधाना के बाद जो आठवां तारा आएगा इस सीरीज में, वीनस के बाद सूर्य आता है, तो सूर्य आपका मित्र तारा हो जाएगा, अ फ्रेंड तारा। फिर सूर्य के बाद जो नाइन्थ तारा आएगा वो चंद्रमा का हो जाएगा, वो आपका परम मित्र हो जाएगा, वो आपका सोलमेट तारा होता है। अगर आप अपनी कुंडली में अपने सोलमेट तारा को यानी अति मित्र या परम तारा को इस्तेमाल करोगे अपने जीवन में तो आपको जीवन में संकट नहीं आएँगे, इतनी प्रॉब्लम्स नहीं आएँगी। ये तारा सबसे पहले खड़ा होगा आपको बचाने के लिए। आपको पता है कृष्ण जी का जन्म रोहिणी में हुआ था। जो रोहिणी से सत्ताईसवां नक्षत्र, अगर हम सारे नक्षत्रों गिने तो सत्ताईसवां नक्षत्र कृतिका का आता है। कृतिका सूर्य देव का नक्षत्र है और कृतिका का मोर पंख एक सिंबल है। कृष्ण जी अपने साथ हमेशा मोर पंख को लगा के चलते थे। बांसुरी उसका भी सिंबल है, बांसुरी लेके चलते थे। और एक हाथ में उन्होंने आ, भाला सा, वो चक्र सा पकड़ा हुआ था, भाला सा, वो कृतिका का नक्षत्र का भाला है। तो ये अगर आप अपने जीवन में धारण करेंगे, जो भी आपका नव तारा से सत्ताईसवां तारा बन रहा है, आपके जन्म तारा से जो भी आपका सत्ताईसवां नक्षत्र बन रहा है, अगर आप उस चीजों को धारण करेंगे, उस नवतारा की अपने मोबाइल पे उसका स्क्रीनशॉट लगाइए, उसकी पिक्चर लगाइए, उसको अपने जीवन में इस्तेमाल करिए, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी जीवन में, क्योंकि ये तारा आपको मुश्किल से मुश्किल परिस्थिति से निकाल के ले जाएगा। ऐसी जो आपका सत्ताईसवां जैसे नवतारा होगा, उसके प्लांट्स भी होते हैं, ट्रीज एसोसिएटेड होती हैं, तो उस उसके प्लांट्स के उसके डेटीज होते हैं, उनकी अगर आप आराधना करेंगे, उस पेड़ की पूजा करेंगे, उस पेड़ को पानी देंगे, तो भी आप जिंदगी में बहुत राइज कर देंगे। आप कल्पना भी नहीं कर सकते कि आपका सत्ताईसवां नवतारा आपके जीवन में क्या कर सकता है। आपको मुश्किल से मुश्किल, कठिन से कठिन परिस्थिति से निकाल के लेके जा सकता है। ये अगर मैं अभी आपको दिखाऊँगा एक एग्जाम्पल के द्वारा, आप ही डिस्कशन करोगे कि इस व्यक्ति को तो पैसे आएँगे या नहीं आएँगे।
अगर आपकी कुंडली में बृहस्पति और शुक्र एक दूसरे, यानी कि बृहस्पति से फ्रॉम बृहस्पति शुक्र चौथे भाव में बैठा है, मान लीजिए कि बृहस्पति पहले भाव में बैठा है और शुक्र चौथे भाव में बैठा है और शुक्र पे कोई मैलेफिक इफेक्ट नहीं है, तो ये व्यक्ति अमीर होगा, इस व्यक्ति का धन दौलत होगी। अगर आपकी कुंडली में बृहस्पति और शुक्र की युति है या ट्राइन में बैठे हैं या योग बन रहा है और शुक्र की प्लेसमेंट बहुत अच्छी है और बृहस्पति की प्लेसमेंट इतनी अच्छी नहीं है आपकी कुंडली में, तो ये व्यक्ति अपना कमाया हुआ धन, जो भी इसने धन अर्जित करा है, उसको ये यूज कर लेगा अपनी जरूरत के वक्त में। भले ही इसके पास कम धन हो, बट उस धन को ये यूज कर पाएगा अपने जरूरत के समय में। अगर जुपिटर और वीनस की ट्राइन में युति हो, मैं फिर रिपीट कर देता हूँ, और शुक्र आपकी कुंडली में मजबूत है, अच्छा प्लेस्ड है, मित्र साइन में है, ओन साइन में है, अच्छे प्लेनेट से एस्पेक्ट है, या उच्च का बैठा है, बारह नंबर राशि में बैठा है, और जुपिटर मान लीजिए डेबिलिटेटेड होके बैठा है या शत्रु राशि में बैठा है और एक ही ट्राइन में आ रहे हैं या युति बना रहे हैं, तो ऐसे में व्यक्ति के पास बैंक बैलेंस तो होगा, चाहे भले ही कम बैंक बैलेंस हो, उस कम बैंक बैलेंस में भी ये अपना बैंक बैलेंस यूज कर पाएगा। अगर इसका हम विपरीत ले लेते हैं, शुक्र और बृहस्पति की युति हो और बृहस्पति की प्लेसमेंट अच्छी हो और शुक्र की प्लेसमेंट अच्छी नहीं हो, तो ऐसे व्यक्ति के पास बैंक बैलेंस बहुत ज्यादा होगा, बट ये अपने बैंक बैलेंस को यूज नहीं कर पाएगा, ऐसा व्यक्ति कंजूस होगा। यूज क्यों नहीं कर पाएगा? क्योंकि वो कंजूस होगा। जब शुक्र अच्छा होगा, शुक्र खराब होगा और बृहस्पति अच्छा होगा, तो ऐसे व्यक्ति का बैंक बैलेंस तो अच्छा होगा बहुत, बट वो यूज नहीं कर पाएगा अपनी जरूरत के समय में, क्योंकि वो कंजूस होगा। अगर शुक्र और वीनस, सॉरी बृहस्पति और शुक्र दोनों ही युति में और दोनों ही अच्छे प्लेस्ड हैं, तो ऐसे व्यक्ति अपने बैंक बैलेंस को यूज भी कर पाएगा जरूरत के समय में, और ऐसे व्यक्ति का बड़ा हैवी बैंक बैलेंस होगा। अगर आपके चार्ट में वीनस और शुक्र और राहु की युति है, सेम हाउस में बैठे हैं, तो ऐसे व्यक्ति के पास इनॉर्मस वेल्थ होगी, बिग वेल्थ होगी, क्योंकि राहु एक्सपेंशन का कारक है, शुक्र पैसा है। बट ऐसा व्यक्ति के साथ पैसे के साथ साथ इसके मल्टीपल अफेयर भी होंगे, क्योंकि वीनस एक फीमेल को दर्शाता है, स्पाउस को दर्शाता है, और राहु एक तरह से मल्टीप्लिसिटी बोले या एक्सपेंशन बोले उसको दर्शाता है। और ऐसे इस युति में जिनके भी होगी, उनकी वाइफ की या उनकी स्पाउस की भी हेल्थ खराब होगी। पैसा तो जरूर होगा बट हेल्थ खराब होगी। तो अगर युति में होता है तो it is a good combination for enormous wealth, means he will have big wealth. But अगर ये फाइव नाइन में होगा तो उस व्यक्ति के पास अच्छा पैसा होगा, बड़ा पैसा नहीं होगा। अगर युति में होगा वीनस राहु तो वो बड़ा अच्छा पैसा देगा, he will have big money. अगर उसी वन फाइव नाइन में है then he will have good wealth, not very big money. अगर आपकी कुंडली में वीनस केतु है, ऐसे व्यक्ति को पैसा कमाने में बहुत प्रॉब्लम्स आएँगी, क्योंकि केतु कटिंग है, केतु मोक्ष है, शुक्र पैसा है, तो he will have problems in earning money. जब भी केतु आपके नेटल शुक्र के ऊपर से गोचर करेगा या फिर वन सेवन के एक्सेस में होगा उसके गोचर का केतु, मान लीजिए आपका शुक्र छह नंबर राशि में बैठा है नेटल चार्ट में, आज केतु छह नंबर में गोचर कर रहा है छठी राशि में, इस टाइम उस व्यक्ति को प्रॉब्लम आएगी पैसे में, और ये आएगी अट्ठारह महीने तक, क्योंकि केतु एक राशि में अट्ठारह महीने रहता है। बट मेजर प्रॉब्लम कितनी आएगी? मेजर प्रॉब्लम आएगी जब उसकी डिग्री तीन चार डिग्री, मान लीजिए शुक्र अगर दस डिग्री पे है तो केतु जब सात डिग्री पे आएगा और तेरह डिग्री तक वो प्रॉब्लम रहेगी, चार पाँच महीने मेजर प्रॉब्लम रहेगी। तो इसमें उसको शॉर्टेज ऑफ मनी होगी, इसकी वजह से ये व्यक्ति लोन वगैरह अप्लाई करेगा। या फिर गोचर का शुक्र आपके नेटल केतु के ऊपर से जाता है, तो ऐसे या वन सेवन का एक्सेस बना रहा है, तो इसको तब भी पैसे की शॉर्टेज या समस्या आएगी, इसके रिलेशनशिप्स में भी प्रॉब्लम आएगी, ऊपर भी आएगी, क्योंकि वीनस स्पाउस है, केतु कटिंग है, वीनस रिलेशनशिप्स है, केतु कटिंग है, तो उसमें भी प्रॉब्लम आएगी। अगर आपके डी वन चार्ट में जैसे यहाँ लिखा है वन फाइव नाइन में हो या वन सेवन में हो वीनस, तो और केतु ने गोचर का केतु वन फाइव नाइन में हो या वन सेवन का एक्सेस बना रहा हो अपने आपके नेटल वीनस का, तो प्रॉब्लम आएगी। सिमिलरली डी वन चार्ट में आपका केतु वन फाइव नाइन एक्सेस में हो और वन सेवन के एक्सेस में हो और नेटल गोचर का वीनस उसके ऊपर से जा रहा हो तो भी प्रॉब्लम आएगी। बट वीनस जा रहा हो तो चालीस दिन की प्रॉब्लम है, केतु वाली मेजर प्रॉब्लम है।
तो डी वन चार्ट में आपने देखना है केतु और शुक्र का रिलेशनशिप। इसमें मैंने आपको रेमेडी बताई है कि ऐसे व्यक्ति को पैसे के बारे में सोचना छोड़ दे, यार ईश्वर ने देना होगा तो दे देगा, केतु अपने आप लाके दे देगा। अगर उस दौरान में ये पैसे के पीछे भागेगा तो पैसा इससे बहुत कोसों मील दूर चला जाएगा, क्योंकि केतु कहता भाई भागना है तो राहु के पीछे भाग, मेरे पीछे मत भाग। आज जितने भी स्पिरिचुअल गुरुज हैं वो क्या है, शुक्र केतु ही तो हैं, उनके आगे कौन झुकते हैं? शुक्र राहु वाले ही तो जाके झुकते हैं, जो लाखों करोड़ों को चढ़ावा उनको चढ़ाते हैं। तो जब शुक्र केतु आपको उस लेवल तक ले जाता है, क्योंकि केतु आपके भीतर की सिंप्लिसिटी है, आपकी let go feeling है। केतु कहता है छोड़ दे, छोड़ोगे तो मिल जाएगा, भागोगे तो कुछ नहीं मिलेगा। आपके चार्ट में शुक्र केतु है भाई, पैसे के पीछे भागो मत, छोड़ दो, वो भाव भी मत लाओ। यही बोलो ईश्वर तूने जो लिखा है मेरे को दे देना, तो अपने आप दे देगा केतु, ढूंढ ढूंढ के देगा आपको पैसा।
सर ये दो, <clears throat> दोनों को चार्ट में अप्लाई होता है sir Venus combination.
Venus and
No no male and female दोनों को ये फार्मूला अप्लाई होता है।
हाँ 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 हाँ, मेल फीमेल दोनों।
लेकिन मेल चार्ट में वीनस वाइफ को लगता है ना, इसलिए वो मेल के लिए फीमेल का भी होता है।
नहीं, पैसा पैसा है ना।
अच्छा अच्छा ओके।
फीमेल चार्ट, ये तो पैसे की बात हो रही है ना।
हाँ हाँ हाँ
फीमेल चार्ट में देखो जीवा तो दोनों चार्ट में जुपिटर है।
हाँ
अगर आपने अपनी पर्सनालिटी चेक करनी है, आप मेल हैं तो आप मंगल को देखेंगे।
हाँ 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 हाँ
अगर फीमेल को अपनी पर्सनालिटी चेक करनी है फीमेल चार्ट में, तो शुक्र को देखेगी।
हाँ। एक रिलेशनशिप भी होता है ना सर, इसलिए
रिलेशनशिप मतलब?
इधर है ना स्पाउस एंड रिलेशनशिप, शुक्र और केतु इकट्ठे होंगे तो स्पाउस रिलेशनशिप।
हाँ, रिलेशनशिप प्रॉब्लम, क्योंकि केतु के पास है क्या, कटिंग ही तो देने का।
मेल के लिए फीमेल के लिए?
भाई फीमेल की भी अगर चार्ट में है तो उसको ऐसा कोई वर ढूंढना चाहिए, ठीक है, जो केतु से रिलेटेड काम कर रहा हो
हाँ हाँ
तो चलेगी ना। वैसे फीमेल के चार्ट में उसका वर मंगल होता है, ठीक है।
हाँ हाँ इसलिए हाँ
तो बेसिकली ये पैसे को रिलेटेड ज्यादा है, बट रिलेशनशिप्स तो प्रॉब्लम आएगी ना, चाहे फीमेल हो चाहे मेल हो, क्योंकि वीनस रिलेशनशिप्स को भी दर्शाता है ना।
हाँ ओके।
आपके भोग को दर्शाता है,
हाँ हाँ।
आपकी पर्सनल फिजिकल लाइफ को दर्शाता है, तो उसमें प्रॉब्लम आ जाएगी, क्योंकि केतु मोक्ष कारक है।
हाँ हाँ। ओके। ओके।
अगर आपकी कुंडली में शुक्र, शनि, राहु, सूर्य का योग है तो इसको हम वैभव राजयोग बोलते हैं या पारसमणि योग भी बोला जाता है। अगर आपकी कुंडली में यानी कि ट्राइन में हो ये सारे प्लैनेट्स या युति में हो, अगर शुक्र, शनि, राहु, सूर्य, बुध हो तो इसको हम बोलेंगे सुपर एक्सपेंशन ऑफ वैभव राजयोग। अगर आपकी कुंडली में शुक्र, बुध और बृहस्पति है एक ट्राइन में या युति में, तो इसे हम विष्णु लक्ष्मी योग बोलते हैं, विष्णु लक्ष्मी योग बोलते हैं। अगर आपकी कुंडली में शुक्र और मरकरी का योग है, बुध का योग है ट्राइन में या युति में, तो इसे हम लक्ष्मी योग बोलते हैं। अगर आपकी कुंडली में बृहस्पति ट्राइन, युति या किसी प्रकार का भी संबंध टू ट्वेल्व का, वन सेवन का, पाँच प्लैनेट्स के साथ अगर बना लेगा तो वो व्यक्ति मल्टी मल्टी बिलियनियर होगा। और ऐसा योग मुकेश अंबानी जी की कुंडली में है। बृहस्पति को पाँच प्लेनेट से संबंध बनाने हैं आपकी कुंडली में। अगर बृहस्पति उन पाँच प्लेनेट से संबंध बना लेगा तो आपकी कुंडली में मल्टी मल्टी बिलियनियर का योग बन जाएगा। तो जो व्यक्ति की कुंडली में अगर ये योग है तो वो अवश्य मुकेश अंबानी बन सकता है। अगर आपकी कुंडली में सूर्य और जुपिटर ट्राइन में है या युति में है तो ये व्यक्ति अमीर होगा, रिच होगा। अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा और मंगल होगा, युति में या ट्राइन में होगा, तो भी व्यक्ति अमीर होगा। अगर आपकी कुंडली में सेकंड लॉर्ड और इलेवेंथ लॉर्ड किसी प्रकार से संबंध बना रहे हैं पंचम लॉर्ड से या नाइन्थ लॉर्ड से, तो ये धन योग है एक प्रकार का भी। उदाहरण के तौर पे आपका स्कॉर्पियो लगन है, स्कॉर्पियो लगन में बृहस्पति दूसरे हाउस का भी रूलर होता है और पंचम भाव का भी रूलर होता है, तो वो ऑलरेडी धन योग क्रिएट कर देता है। धन योग पराशरी में दूसरे घर का स्वामी, ग्यारहवें घर का स्वामी और लक्ष्मी स्थानों के दो स्वामी, पंचम भाव और नवम भाव के स्वामियों की बृहस्पति दृष्टि या संबंध से ये योग बनता है। तो अगर किसी प्रकार आपकी कुंडली में आपका second lord, eleventh lord, fifth lord और नाइन्थ लॉर्ड, इनमें से कोई भी योग बना रहा है आपस में, यानी कि सेकंड का लॉर्ड नाइन्थ के लॉर्ड से बना ले या फिर पंचम लॉर्ड से बना ले, तो धन योग बन जाएगा। और धन योग जिस भाव में बैठे हैं उस भाव से आपको धन मिलेगा। ऐसे इलेवेंथ लॉर्ड फिफ्थ लॉर्ड से बना ले या फिर नाइन्थ लॉर्ड से बना ले, और जहां ये इलेवेंथ लॉर्ड बैठा है उस घर से आपको धन योग की प्राप्ति होगी अगर आप उस घर के कार्य करेंगे। अगर शनि केतु शुक्र एक ट्राइन में है तो ऐसे व्यक्ति के पास कर्मों से पैसा तभी आएगा अगर ये व्यक्ति छोटा छोटा काम करेगा तो ही सक्सेसफुल होगा। अगर मान लीजिए ये पहले कोई कियोस्क लगाता, खाने का काम करता उदाहरण के तौर पे, तो ये कियोस्क छोटा लगाए, ये नहीं कि मॉल में एक बहुत बड़ी दुकान खोल दे या रेस्टोरेंट खोल दे, ऐसे उसी मॉल में दस छोटे छोटे कियोस्क लगा दे, वो काम चला देगा केतु। वरना अगर एक बहुत बड़ा रेस्टोरेंट खोल दिया तो पैसा नहीं आएगा। या टेलरिंग का काम मान लिए खोल लेते हैं, केतु टेलरिंग को भी दर्शाता है। एक बहुत चमकता धमकता उसने शोरूम खोल लिया और वहां खाली रेडीमेड गारमेंट्स रख लिए, वहां टेलरिंग का काम नहीं करा तो काम नहीं चलेगा। केतु को अपनाना पड़ेगा और छोटे छोटे काम से ही एक्सपेंड करके केतु एक दिन बहुत बड़ा कर देगा। बट आपको इस युति में, क्योंकि कर्मों के साथ है ना, कर्म किसके पीछे भाग रहे हैं, जैसे शनि केतु शुक्र, केतु तो शुक्र के पीछे भाग रहा, शनि केतु के पीछे भाग रहा है, तो आगे पहले ही एक स्पीड ब्रेकर है। तो अगर उस स्पीड ब्रेकर को आपको पार करना है तो आपको अपनी गाड़ी धीमी करनी पड़ेगी, और उसका काम करना पड़ेगा। तो केतु के काम क्या होते हैं? एस्ट्रोलॉजी होती है, केबल मैन्युफैक्चरिंग होती है, या उसकी ट्रेडिंग हो, कोई लॉयर हो, कोई सर्जन हो, कोई ईंटों का भट्टा लगाता हो, टेलरिंग इंडस्ट्री हो, योगा हो, मेडिटेशन हो, या कोई स्पिरिचुअल गुरु बन जाए, तो केतु उस केस में कोई प्रॉब्लम नहीं करेगा। ऐसे ही अगर
सब बार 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 है ना वो केतु आता है वो।
बार बार केतु आता है मतलब,
मीन वो बार बार हेयर कट करते हेयर कटिंग सलून है ना वो केतु का है?
हाँ वो भी सलून भी केतु है, कैंची है ना केतु।
केतु है अच्छा अच्छा। हाँ कंची ओके।
हाँ, छोटा छोटे सलून है, बड़े ब्यूटी पार्लर शुक्र आ जाएगा।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा अच्छा।
मतलब ये ये बेसिकली शुक्र से प्रभावित होंगे।
ऑर्डिनरी केतु है। हाँ हाँ हाँ।
तो ऐसे आप लोग देख सकते हैं।
ओके।
अगर आपकी कुंडली में मान लीजिए चंद्रमा ट्वेल्थ हाउस में बैठा है और वीनस शुक्र आपके फर्स्ट हाउस में बैठा है, ठीक है, ये टू ट्वेल्व का संबंध बना रहा है, तो ऐसा व्यक्ति जब भी ट्रैवल करेगा, चंद्रमा ट्रैवल का कारक है, मिलने किससे जा रहा है? वीनस से। वीनस धन है, तो जब भी ये ट्रैवल करेगा, ये ट्रैवल बिजनेस में, फूड बिजनेस में है, ऐसे व्यक्ति को धन की प्राप्ति होगी। चंद्रमा मिलने किससे जा रहा है? वीनस से मिलने जा रहा है ना, तो ऐसे व्यक्ति को धन की प्राप्ति होगी। अगर इसी का हम विपरीत ले लें कि चंद्रमा आपके चौथे भाव में है और शुक्र आपके तीसरे भाव में है, तो अब वीनस किससे मिलने जा रहा? पहले केस में तो चंद्रमा वीनस से मिलने जा रहा, तो आप ट्रैवल करोगे, चंद्रमा का कारक है, वीनस से मिलने जा रहा तो पैसा आ जाएगा। अब शुक्र जा रहा है मिलने चंद्रमा से, तीसरे घर में शुक्र है, चौथे घर में आपका चंद्रमा है। उदाहरण के तौर पे चंद्रमा पानी है, चंद्रमा फिकल माइंडेडनेस है, चंद्रमा खर्चों को भी दर्शाता है बीएनएन में, कैश लिक्विडिटी का भी कारक है, तो आपकी वेल्थ पानी की तरह बह जाएगी।
तो आप वीनस आपकी वाइफ भी है, वाइफ के अकाउंट में पैसा डाल दीजिए, otherwise your wealth will go for a toss. वो खर्चा कर देंगे ना, क्योंकि शुक्र पैसा है, वो खर्चे से मिलने जा रहा है, तो आदमी क्या करेगा, खर्चा ही करेगा ना। चंद्रमा फिकल माइंडेडनेस है, ब्लेम गेम है, तो पैसे में कोई ना कोई ब्लेम लग जाएगा। तो ऐसे व्यक्ति को, और चंद्रमा जैसे लाल किताब में ना लैंड का भी कारक, प्लॉट्स, प्लॉट्स का कारक है। एक तो भूमि होती है वो मंगल का कारक है, वो उसमें जो प्लॉटिंग होती है ना वो चंद्रमा होती है। तो आदमी अपना जो धन है, अगर ये युति है प्लॉट्स में लगा दे, पैसा बच जाएगा। प्लॉटिंग में तो भी आपका पैसा बच जाएगा। अगर आपकी कुंडली में शुक्र चंद्रमा की जैसे युति है या टू ट्वेल्व में है, आप चैरिटी करिए तो आपको धन आ जाएगा। आप खाने का दान करिए, आपको धन आ जाएगा। अगर आपकी कुंडली में शुक्र सूर्य की युति है तो जो आपकी लीडरशिप क्वालिटीज हैं, जो आपका कॉन्फिडेंस है, वही आपकी धन दौलत है। अगर आपका शुक्र और मंगल की युति है, ट्राइन में है, टू ट्वेल्व में, वन सेवन में है, तो अगर आप जिमिंग एक्सरसाइज करेंगे, आप एक्टिवनेस रहेंगे, एक्टिव रहेंगे, आपके पास पैसा आ जाएगा। In moon Venus, charity donation is your wealth. In Venus sun, your confidence and your leadership qualities is your wealth. In Mars Venus, your gymming, your fitness, your physique, your body is your wealth. Venus Rahu, 212 Yuti, then your swag attitude, your show off. If you do it more, wealth will come to you. You do internet, you do photography, or you are in foreign lands, you're working with an MNC, you will make wealth. You're doing a plumbing business, आप कोई साफ सफाई की हाउस कीपिंग एजेंसी चलाते हैं, then also wealth will come to you. अगर आपकी कुंडली में जुपिटर शुक्र की युति या योग है, अगर आप अपने ट्रेडिशन कल्चर को फॉलो करेंगे और अपने वैल्यूज पे, अपने संस्कारों पे, अपने फेथ पे यकीन करेंगे, अपनी सेल्फ बिलीफ पे यकीन करेंगे, तो आपके पास पैसा आएगा ही आएगा, क्योंकि ये डिवाइन ब्लेसिंग है ये योग। अगर आपका शुक्र शनि का योग है तो आपको फोकस लाना पड़ेगा, कर्म तो करना ही है, वो कर्म कारक है। आपको डिसिप्लिन बनना पड़ेगा, आपको थोड़ा मेहनती बनना पड़ेगा, हार्ड वर्किंग बनना पड़ेगा, तो आपके पास धन दौलत आ जाएगी। अगर वीनस मरकरी है, मरकरी पढ़ाई का कारक है, एजुकेशन का कारक है, लर्निंग का कारक है, स्पीच का कारक है, तो मरकरी वीनस में लर्निंग और education is your wealth. Don't stop learning, you will get wealth. Learning का मतलब ये नहीं कोई आप पुस्तकें पढ़े, आप सुबह न्यूज़पेपर ही पढ़े, चाहे रीड, अच्छी वाणी रखें, speak well, money will come to you. Shukra Ketu, अगर शुक्र केतु का ही हो गया आपकी कुंडली में, तो भैया पैसे के पीछे भागना छोड़ दो, let go. आना होगा तो आ जाएगा, ईश्वर ने जो देना होगा दे देगा। Let go attitude ले आओ, स्पिरिचुअलाइजेशन की तरफ इंक्लाइन इंक्लाइंड हो जाओ। Money will come to you, I am giving you a guarantee. अगर आपने अपने मन में ये भावना ले आए कि आना होगा तो आ जाएगा, जो भी ऊपर वाले ने लिखा है तो केतु लाके दे देगा। अगर आप उस टाइम राहु की टेंडेंसी फॉलो करोगे, give me more, give me more, आप जिसे कहते हैं ऑब्सेस्ड रहेंगे मनी से, तो आपके पास पैसा कभी नहीं आएगा। You don't have to be obsessed with money. आना होगा तो यार आ जाएगा, नहीं तो फिर आप लोन लोगे, शॉर्टेज करेगा। तो सिंपल ये भावना रखनी है कि भाई आपने लोन दे दिया है, किसी को पैसा पे दे दिया है, पैसा फंस गया है, यार आना होगा तो आ जाएगा, प्रभु ने लिखा होगा तो दे देगा, वो दे देगा। वीनस केतु में तकाजे करने से कुछ नहीं होगा।
ईश्वर पे छोड़ दो कि तू नेचर है, पैसा ले आएगा। अभी हमने जैसे ये युतियाँ देखी थी हमने, अब ये कुंडली है आपके सामने, आपको ये नजर आ रही है, बृहस्पति आठ नंबर में है, चार नंबर में केतु है, तो इसको और वीनस इसका छह नंबर में, तो कहीं से इसका कनेक्शन बन रहा है। जो अभी मैंने आपको युति बोली थी बृहस्पति और शुक्र वाली, कि इसको कस, किस्मत से पैसा मिलेगा, यही बोला था ना, बृहस्पति वीनस में फ्री विल से पैसा मिलेगा, भाग्य से पैसा मिलेगा। तो ये तो उस ट्राइन में नहीं है ना वीनस के, केतु का ट्राइन तो फोर एट ट्वेल्व वाला है, और के सॉरी जुपिटर और केतु एक ही ट्राइन में फोर एट ट्वेल्व में, ठीक है, वीनस है नहीं। क्या इस व्यक्ति को कर्मों द्वारा पैसा मिलेगा टू सिक्स टेन में? वीनस भी है, शनि भी है, तो पैसा मिलेगा। अगर ये कर्म करेगा ही will get money ना, क्योंकि वीनस और ये शनि एक ही ट्राइन में टू सिक्स टेन में। बट अगर हम यू इसका देखते हैं, यहाँ फोर एट ट्वेल्व होता है, ये नॉर्थ डायरेक्शन होती है और उसके अपोजिट साउथ होता है। तो ये थ्री सेवन इलेवन बोलो या two six ten, four eight twelve का टू सिक्स टेन उसका वन सेवन एक्सेस होता है, ठीक है, उसके सामने होता है वो, नॉर्थ के सामने क्या है, साउथ। तो इसको सपोर्ट मिल रही है जुपिटर को, क्योंकि टू सिक्स टेन में सारे प्लैनेट्स बैठे हैं, राहु भी बैठा है, मंगल भी बैठा है, चंद्रमा भी बैठा है, शनि भी बैठा है, मरकरी भी बैठा है, सन भी बैठा है और शुक्र भी बैठा है। तो इस व्यक्ति को किस्मत से भी पैसा आएगा, लक से भी पैसा आएगा, क्योंकि मैंने कहा वन सेवन की जो सपोर्ट होगी वो भी equally hundred percent at time एक सौ पांच दस परसेंट तक भी रोल प्ले करती है, नब्बे से एक सौ दस परसेंट तक। तो ऐसे व्यक्ति को पैसा मिलेगा ही मिलेगा, किस्मत से भी मिलेगा और कर्मों द्वारा भी मिलेगा, क्योंकि कर्म के ट्राइन में शनि के साथ ऑलरेडी वीनस है। ये रहा शनि, ये रहा शुक्र। वो मैंने कहा था वन वन में बैठा हुआ प्लेनेट तो हंड्रेड परसेंट देगा, फाइव नाइन वाला पिचहत्तर परसेंट तक देता है, तो पिचहत्तर परसेंट तो कर्मों से भी पैसा मिलेगा।
तो आप अपनी कुंडली में देखिए कि क्या अब क्या है कि पैसा इसका कटेगा भी, इस व्यक्ति का क्यों कटेगा? क्योंकि केतु भी उस ट्राइन में और वीनस भी है, पैसा फंसा भी देगा। अगर ये केतु के कार्य कर रहा होगा तो इस व्यक्ति को पैसे मिलेंगे। अगर केतु को नहीं इस्तेमाल करेगा, क्योंकि वीनस वन सेवन में भी है ना उस ट्राइन में केतु के, ये फोर एट ट्वेल्व का है, उसका two six ten is one seven for that planet. तो यहाँ वीनस भी आ रहा है वीनस के साथ, और ये केतु का वन सेवन का एक्सेस बन रहा है। तो आप अपने चार्ट में ऐसे लगा के देख सकते हैं। अभी मैं तुम्हें जो मैंने आपको नवतारा का एक एग्जाम्पल दिया था, इसको मैं एक पीपीटी एक कुंडली के माध्यम से आपको ये बता देता हूं कि कैसे इसको अब हम चेक करेंगे इस नवतारा को। ये आपको इसकी कुंडली नजर आ रही है इस व्यक्ति की, ये कुंडली है और ये ट्रांजिट है बाहर। अब इसकी कुंडली में जो मैंने बोला था कि अगर वीनस इसके तीसरे, पांचवें या सातवें तारा से गुजरेगा, यानी कि उसकी राशि से गुजरेगा, तो इस व्यक्ति का विपत कौन है? तीन नंबर का प्लेनेट। मैं आपको फिर दिखा देता हूं इसका तीन नंबर का भी प्लेनेट कौन है। ये देखिए, ये व्यक्ति
हस्ता श्रवण आता है।
धनिष्ठा नक्षत्र है, ठीक है, ये चंद्रमा मंगल का नक्षत्र है, ठीक है, तो जन्मा इसका मंगल हो गया। मंगल से तीसरा बृहस्पति पड़ेगा, वो उसका विपत हो गया तीन नंबर का।
हाँ। ओके।
तो जब भी अगर शुक्र बृहस्पति की राशि से गुजरेगा, ठीक है, या उसके नक्षत्रों से गुजरेगा, जो भी बृहस्पति के नक्षत्र जिस जिस राशि में आते हैं, तो इस व्यक्ति को समस्या आएगी धन की। या फिर इसका पाँच नंबर वो बुध है,
अश्लेषा ज्येष्ठ रेवती।
अगर इन नक्षत्रों से गुजरेगा शुक्र तब प्रॉब्लम आएगी। और सात नंबर का जो इसका नक्षत्र आ रहा था वो शुक्र आ रहा था, तो जो शुक्र के नक्षत्र हैं अगर उनसे शुक्र गुजरेगा तो फिर इस व्यक्ति को धन में प्रॉब्लम आएगी।
शुक्र का है।
ठीक है, तो अभी बात,
सो वो नक्षत्र एक्सेप्शन है सर?
हाँ,
खुद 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 का नक्षत्र है ना शुक्र, थोड़ा एक्सेप्शन मिलता है नहीं मिलता?
इससे कोई फर्क नहीं पड़ा। अगर आपका विपरीत विपत बन गया, नाधाना बन गया, पतियारी बन गया, तो भी प्रॉब्लम देगा ही देगा।
ओके।
जितना भी आपको पैसा आना है उतना आएगा नहीं, तब भी प्रॉब्लम होगी। अब देख लेते हैं। देखिए अभी तो क्या है कि मैंने कहा कि यहाँ ये गोचर का केतु है, इसका नेटल वीनस के ऊपर से आ रहा है। अभी अट्ठारह महीने तक रहेगा कि अट्ठारह महीने तक धन की प्रॉब्लम रहेगी क्या इस व्यक्ति को? नहीं रहेगी ना। वीनस की डिग्री इस चार्ट में है कितनी?
हम्म,
सोलह डिग्री दिखा रहा है ये वीनस, नहीं ये नीचे है प्लानिटरी, तेईस डिग्री का वीनस है। तो जब ये केतु जैसे अब इक्कीस डिग्री और तेईस में, ठीक है, कितना फर्क हो जाएगा?
हम्म,
जो केतु की ये काउंटिंग होगी, यानी कि इट विल गो माइनस से जाएगा ना, थर्टी से चालू होते होते ये वैसा जाएगा ना इसकी मूवमेंट।
हाँ।
तो it is almost cross now. So this guy had some financial problem, but as far जैसे ही केतु ने क्रॉस करा वीनस को तो प्रॉब्लम दूर हो गई। ठीक है।
हाँ हाँ।
और सेकेंडली कि अभी बृहस्पति कहाँ है?
एक नंबर राशि में है,
हाँ।
वो कोई संबंध ना तो अपना पांचवा एस्पेक्ट दे रहा है, एक दो तीन चार पांच, यानी कि इसको वीनस को, तो जैसे ही बृहस्पति दो में आ जाएगा अप्रैल में, अप्रैल में मूव हो जाएगा ना बृहस्पति ऑलमोस्ट यहाँ दो नंबर राशि में, तो फिर ये पैसे की पूरी तरह प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी उस साल तक, जब तक केतु यहाँ रह रहा है, क्योंकि बृहस्पति की तब दृष्टि आ जाएगी उस ट्राइन में टू सिक्स टेन में।
हाँ।
ठीक है, अब ये देख लेते हैं कि अभी शुक्र कहाँ गोचर कर रहा है। दस नंबर राशि में गोचर कर रहा है। दस नंबर राशि में शनि की राशि है। यहाँ पे कौन कौन से नक्षत्र आते हैं?
मून का नक्षत्र।
उत्तर षडाया, श्रवणा और धनिष्ठा। ठीक है, अब उत्तर षडाया में अभी शुक्र गोचर कर रहा है।
हम्म,
शुक्र की डिग्री कितनी है? सोलह पॉइंट पांच।
मून में है।
तो अभी वो जो गोचर कर रहा है वो श्रवणा में कर रहा है।
श्रवण, श्रवण में कर रहा है।
ठीक है, श्रवण में कर रहा है। तो पहले वो सूर्य में कर रहा था। सूर्य इस व्यक्ति के लिए क्या था? शिव प्रकाश जी, शिव शिव कुमार जी, सूर्य इसके लिए मित्र था, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
हाँ। हाँ मित्र। हाँ हाँ हाँ।
फिर वो मित्र के बाद अति मित्र में आ गया श्रवणा में। इसका भी पैसा फंसा हुआ था इस व्यक्ति का, अभी इसको पैसे वापस आ गए जैसे ही श्रवणा में आया, क्योंकि अति मित्र में आ गया ना शुक्र।
श्रवणा हाँ हाँ। अच्छा। हाँ हाँ। या या अच्छा।
अब फिर अति मित्र के बाद वो किसमें आएगा? धनिष्ठा में, लास्ट में।
खुद खुद में खुद नक्षत्र का।
ठीक है, यानी कि जब तेईस पॉइंट बीस डिग्री का हो जाएगा तो तेईस पॉइंट बीस डिग्री से लास्ट नक्षत्र चालू हो जाएगा धनिष्ठा का, तो जन्मा में आ जाएगा।
हाँ हाँ
जन्मा is not bad but it is not very good also.
हाँ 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 हाँ।
ठीक है, अब फिर आगे चलते हैं कि शुक्र
आ रही देना शतभिषा में आता अच्छा हो जाता है।
तो एक नंबर में आएगा वो, मतलब कि ग्यारह नंबर राशि में उसके बाद आ जाएगा शुक्र। ऑलमोस्ट चालीस दिन का इसका गोचर है ना शुक्र का,
हम्म, हाँ हाँ
तो फिर चालीस दिन बाद वो ग्यारह नंबर राशि में आ जाएगा।
हाँ।
अब ग्यारह नंबर राशि में कौन कौन सा है भाई? इसमें सबसे पहले धनिष्ठा है जिसके दो चरण बचे हैं,
शतभिषा पूर्वभद्रा।
शतभिषा है,
शतभिषा आएँगे तो बहुत अच्छा पैसा मिलता है।
ठीक है, और उसके बाद
गुरु का नक्षत्र
पूर्व भद्रा है, ठीक है, जो लास्ट नक्षत्र है जो एक्वेरियस में आएगा। अब शनि इसका क्या है?
वो तकलीफ आता है।
इसका शनि शेमा है,
विपत हाँ हाँ।
तो Shema is wellbeing, it is good,
हाँ।
तो ग्यारह नंबर में भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब बारह नंबर राशि में जब ये शुक्र आएगा, आज से कोई साठ सत्तर अस्सी दिन बाद, सत्तर दिन बाद ऑलमोस्ट, तब वो आ जाएगा जुपिटर के नक्षत्र में। जुपिटर इस व्यक्ति का क्या है? विपत, तो उसमें प्रॉब्लम आएगी,
विपत है। अच्छा।
ठीक है,
हाँ हाँ।
जुपिटर में प्रॉब्लम आएगी। जुपिटर में पूर्व भाद्रपद है, उत्तर भाद्रपद है और रेवती है। जब जब ये शुक्र रेवती में आएगा ना, सोलह डिग्री, सोलह पॉइंट चालीस डिग्री से तीस डिग्री के पाइसेस में, तब मेजर प्रॉब्लम होगी, क्योंकि शुक्र, इसका जुपिटर विपत है और मरकरी इसका पत्यारी है, समझ रहे?
हाँ। हाँ हाँ।
नंबर फाइव प्लेनेट है ना,
फाइव है। हम्म,
तो मेजर प्रॉब्लम आएगी, समझ रहे हैं?
हाँ हाँ।
ऐसे ही अपना गोचर में चंद्रमा भी ना रोज भाई किसी ना किसी राशि में होता है, लगभग बाईस से चौबीस घंटे तक रहता है।
हाँ हाँ। हम्म।
जब भी आपका चंद्रमा भी ना
हम्म।
विपत में आएगा, पतियारी में आएगा, नायदाना में आएगा, यानी कि थ्री फाइव सेवन में आएगा,
हम्म।
उस टाइम भी प्रॉब्लम आएगी। आप अपना डेली प्लान कर सकते हो कि आपके वो अच्छे नक्षत्र में उस दिन बहुत बढ़िया जाएगा, नहीं तो आप उस नक्षत्र को यूज करो, उस प्लैनेट के कार्य तत्वों को उस दिन यूज करो, ठीक है।
हम्म, हाँ हाँ।
तो अभी आगे आपको समझ के नक्षत्र से कैसे देखेंगे,
हाँ।
इसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं दिख रही ना आप लोगों को?
यस।
यूज कर लोगे ना?
हाँ।
कोई क्वेश्चन है क्या किसी का इसके बारे में? अगर आपके पास ना कोई भी ये लेके आता है कि भाई मेरे को जॉब वॉब कब लगेगी, ठीक है,
हम्म,
तो अगर जुपिटर जब भी शनि से मिलने आएगा, आपके नेटल शनि से, उस टाइम आपकी नौकरी लग जाएगी, या वो रिलेशनशिप बना रहा होगा, तो आप व्यक्ति को बोल दीजिए कि भैया तुम्हारी जॉब लग जाएगी।
ठीक है, उस टाइम ये आप बोल सकते हैं। तो इसमें अभी तक कोई प्रॉब्लम है तो मेरे को बता दो आप, ये मैं आपकी क्लैरिफाई कर लेता हूँ। कोई प्रॉब्लम नहीं है किसी को इसमें?
आप एक बार बोला है वो कृष्णा रोहिणी नक्षत्र है, वो सिंबल करेंगे तो बेनिफिट मिलता है। वो तीनों नक्षत्र का आइटम है।
कृतिका ट्वेंटी सेवन से नक्षत्र उससे काउंट करना होता है।
हाँ ओके, रोहिणी नक्षत्र है कि कृतिका, कृतिका है अतिमित्र है। वो कृतिका, उत्तर फाल्गुनी, उत्तराषाढ़ा, तीनों को भी ये वही रिजल्ट मिलता है सर। रोहिणी
सबसे ज्यादा सत्ताईसवां देगा, फिर उसके बाद अट्ठारहवां देगा, फिर नाइन्थ देगा।
हाँ हाँ, वो twenty seven first important. Okay
Yes, twenty seven is your अति मित्र, then is your eighteen, then is your ninth.
okay, हाँ हाँ ओके
ठीक है ना?
ओके।
आपकी पहली अर्निंग्स कब चालू होंगी? जब भी आपका नेटल शुक्र शनि के ऊपर से जाएगा, या शनि आपके नेटल वीनस के ऊपर से जाएगा, या दृष्टि संबंध बनाएँगे, तब आपको अर्निंग चालू हो जाएगी। ठीक है, ये आपको प्रोग्रेशन टेक्निक लेनी है और गोचर का भी एस्पेक्ट ले सकते हो, दोनों का लेना है।
हाँ,
यानी प्रोग्रेशन टेक्निक एक होती है जहां पे शनि तीस साल एक राशि में रहता है, बृहस्पति बारह साल रहता है। बट एनीवे मैं आपको एक हिंट दे रहा हूं कि जब भी आपका नेटल का शुक्र और शनि आपस में संबंध बनाएंगे, उस टाइम आपकी पहली अर्निंग चालू हो जाएगी।
शनि के ऊपर शुक्र, शुक्र के ऊपर शनि, दोनों भी होता है।
दोनों में यह संबंध भी बनाए, बट आपको देश काल पात्र, अभी बच्चा पैदा हुआ पता चला कि उसके शनि शुक्र के ऊपर से जा रहा है, तो आपको कि अभी पैसा कमाने लग जाएगा।
अच्छा अच्छा। हम्म,
फर्स्ट अर्निंग सभी आपकी चालू होगी। आपको देखना है, क्योंकि ये प्रोग्रेशन से हमने देखते हैं इसको। प्रोग्रेशन में जैसे शुक्र एक राशि में दस साल रहेगा, ठीक है, शनि तीस साल रहता है, तो या तो वो नेटल के शनि के ऊपर से चला जाए, या शनि नेटल शुक्र के ऊपर से चला जाए, या संबंध बना ले, तो उस आदमी की इनकम पहली चालू होती है।
ओके। हाँ,
और जब भी नेटल का शुक्र और बृहस्पति उसके ऊपर से ट्रांजिट करेगा, ठीक है, तो उस दिन उसकी, उसको गिफ्ट्स मिलेंगे, वो पैसा फ्री विल से कमाएगा, बिना कर्म करे हुए पैसा मिलेगा। शनि में क्या है ना, उसको कर्म करना पड़ेगा। अब शनि तो भाई गोचर में भी ढाई ढाई साल एक तक रहता है ना, तो उस ट्राइन में आए या फिर वीनस, नेटल वीनस के ऊपर से जाए, या उस ट्राइन में आए, या फिर वन सेवन के एक्सेस बनाए तो पैसा मिलेगा, ठीक है। तो आप ये जो उनका केस है कि नेटल वीनस के ऊपर से जाना चाहिए, या तो शनि जाए या फिर बृहस्पति जाए। तो बृहस्पति जाएगा आपको फ्री विल से पैसा मिलेगा, आपको गिफ्ट्स वगैरह मिलेंगे। अगर शनि जाएगा तो आपको आ, कर्मों द्वारा आपकी प्रोफेशनल कमाई चालू होगी। जब भी आपका नेटल चंद्रमा के ऊपर से शनि का ट्रांजिट होगा तब आपकी चेंज इन प्लेस होगी या ट्रांसफर इन जॉब होगी, इसको लिख लीजिए। जब भी आपके नेटल सूर्य के ऊपर से बृहस्पति या शनि का ट्रांजिट होगा तो आपके प्रोफेशन में राइज होगा। जब भी नेटल केतु के ऊपर से ट्रांजिट का शनि जाएगा तो आपके प्रोफेशन का दी एंड हो जाएगा। अगर आप, आपको नौकरी से बाहर फेंक दिया जाएगा अगर आप केतु रिलेटेड काम नहीं करते हैं। शनि आपको जब ट्रांजिट में ढाई साल की श्योरिटी देता है और बृहस्पति आपको एक साल की श्योरिटी देता है। पहले बृहस्पति आता है, वो आपको फ्री विल छोड़ देता है, भाई काम करना कर। उसके बाद शनि आता है, अगर आपने उस टाइम जो भी काम है वो करे तो फिर आपको उसका फल देता है, वरना उसके प्रॉब्लम देता है, क्योंकि शनि उसके बाद आता है। जब भी बृहस्पति आएगा ना, आपको फ्री विल है कि भाई वीनस के ऊपर से बृहस्पति आया, मैंने कहा कि आपको पैसा भाग्य किस्मत से मिलेगा, बट अगर आप उस टाइम अनएथिकली पैसा कमाते हैं, क्योंकि अनएथिकल वे में भी आपकी किस्मत तो साथ दे ही रही है ना पैसा कमाने के लिए, तो अनएथिकल मत करो, उस टाइम पैसा कमाओ, नॉर्मल कमाओ, एथिकल वे से कमाओ, तो जब शनि आएगा उसको रिवॉर्ड देगा। अगर अनएथिकल वे से करा होगा, क्योंकि जुपिटर तो एक साल का प्रॉमिस लेके आया, शनि ढाई साल का प्रॉमिस लेके आता है। पहले जुपिटर आता है फिर शनि आता है। जुपिटर ये नहीं कहता कि भैया काम कर या मत कर, ठीक है। तो ऐसे आप देख सकते हैं।
चलिए, और किसी के कोई सवाल है तो मैं ले लेता हूँ। नहीं, आज छोटा सेशन है, फिर इस वीक में एक दो सेशन और लेंगे हम। ठीक है, तो I hope now it's clear कि आपको धन कैसे देखना है कुंडलियों में। ठीक है जी, तो अगर क्लियर है तो फिर हम यही
गुरुजी शेयर मार्केट शेयर मार्केट का कॉम्बिनेशन बताएँगे? शेयर मार्केट के ऊपर ये लागू होगा? ये वेनस ये वाला वेनस सैटर्न वाला?
बिल्कुल होगा। अगर पंचम भाव में कॉम्बिनेशन बन रहा होगा, भाई आपके पास पैसा आना है। आप अगर शेयर मार्केट का काम करते हैं, शेयर मार्केट क्या है? बुध है ना, बुध और राहु से रिलेटेड है ना, क्योंकि वॉलेटाइल है, सडननेस है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे, तो बुध राहु का कॉम्बिनेशन है। तो अगर आपका ये ट्राइन में शनि वीनस के ऊपर से जा रहा है और आप स्टॉक मार्केट के कर्म कर रहे हो तो पैसा मिलेगा कर्मों से। अगर बृहस्पति जा रहा है वीनस के ऊपर से तो आपको पैसा मिलेगा, which is your free will. काम करो नहीं करो, आपके तो जो भाग्य में पैसा है वो भाग्य से लेके आएगा पैसा। ठीक है जी।
तो गुरुजी ये तो जो शेयर मार्केट है वो मेहनत का तो कमाई नहीं है ना, तो वो तो आठ नंबर खाना से देखना चाहिए।
कर्म है ना, आप कर्म अगर भाई स्टॉक मार्केट का कर रहे हो, आपका तो प्रोफेशन है ना शनि।
अच्छा प्रोफेशन है, ठीक है ठीक है ठीक है।
ठीक है, तो प्रोफेशन तो कुछ भी हो भाई, चाहे लीगल हो या इलीगल हो, वो बात तो अलग है भाई। दिमाग तो उसमें भी लगता है स्टॉक मार्केट में, आपको रिसर्च करनी होती है। जो रिसर्च करता है, जो केतु को इस्तेमाल करता है तो ही तो पैसा आता है, या राहु को टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करता है, अपना डेटा एनालिसिस करता है। ऐसी आँख बंद करके थोड़ी कोई आप स्टॉक मार्केट में पैसा लगा देते हो और आ जाता है। आप रिसर्च करते होगे ना, अगर फुल टाइम करते हो, या ब्लू चिप में लगाते हो, सूर्य में लगाते हो, जुपिटर में लगाते हो, इंश्योरेंस कंपनीज हो गई, या वीनस में लगाते हो जो bank related, banking related industries हो गई, वो आएगा ना पैसा तुम्हारे पास, जैसे मर्जी आए पैसा। It is your free will, and whatever karmas you are doing, through the karmas you will get your money. This is what it will be a good time for you to make money. In trine two twelve one seven all will work. युति में सबसे ज्यादा आएगा जब नेटल के ऊपर से बृहस्पति जाएगा वीनस के, या फिर शनि जाएगा।
आपके नेटल बृहस्पति है, उस टाइम अच्छा धन आएगा। वन सेवन में भी अच्छा आएगा। वो जो फाइव नाइन है उसमें आपको सत्तर अस्सी परसेंट तक आएगा।
सर मेरा एक बार चार्ट दे सकते हैं सर आज का सब्जेक्ट में?
आज मैं थोड़ा I am not feeling well, ठीक है, किसी दिन और देखूँगा चार्ट आप।
कोई कोई बात नहीं, आज छोड़ दीजिए सर, आज तो आपने बहुत अच्छा क्लास ले लिया है सर। कोई बात नहीं सर।
ठीक है, some other day I will, जो अगला क्लास लेंगे ना, I will put your chart for this wealth.
हाँ। <laughs>
Okay
ठीक है,
हाँ हाँ।
ओके
जो नेक्स्ट टाइम I will.
उ, उस दिन उ, उस दिन सर शेयर मार्केट का एक चार्ट भी बना के दिखा दीजिएगा कैसे करते हैं लोग।
ठीक है, वो शेयर मार्केट हमारे इस कोर्स के टॉपिक में नहीं है, बट फिर भी मैं आपको ब- बता दूँगा स्टॉक मार्केट को कैसे देखेंगे। ठीक है,
ओके
ठीक है, ठीक ठीक है, ठीक है।
चलिए,
ओम नमः शिवाय।
थैंक यू.
ओम नमः शिवाय, थैंक यू।
ओम नमः शिवाय।